ranveer singh और deepika padukone की Ram Leela सुपर हिट फ़िल्म थी। ना सिर्फ़ इस फ़िल्म ने इन दोनों को बहुत बड़ा स्टार बना दिया, बल्कि इस फ़िल्म से ही इन दोनों का असली लाइफ का रोमांस शुरू हुआ था। एक्चुअली तो फ़िल्म के सेट पर ही शूटिंग के दौरान कैमरा के सामने दोनों ने एक ऐसी हरकत कर दी जिससे सेट पर मौजूद सभी लोगों को पता चल गया कि हाँ, इन दोनों का अफेयर है। और सबसे बड़ी बात, जिस वक्त ये शूट कर रहे थे, वो शूट था बेडरूम सीन का। ये बात खुद ranveer singh ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में बताई है। ranveer singh और deepika padukone सक्सेसफुल अपने शादी के कई साल पूरे कर चुके हैं। दोनों के बीच में डिवोर्स की रूमर्स तो आई, लेकिन इन्होंने अपने पिक्चर्स और अपने लव से इन सभी रूमर्स को नकारा है। ranveer singh ने एग्जैक्टली वो किस्सा बताया जब वो एक दूसरे में खो गए थे और भूल गए थे कि वो फ़िल्म की शूटिंग कर रहे हैं। उन्हें लगा वो दोनों बस एक साथ है और प्यार में है। Ram Leela के लिए बेडरूम सीन शूट होना था। होटल के रूम में ranveer singh और deepika थे और बेड के ऊपर दोनों को एक दूसरे को Kiss करना था। सीन संजय लीला भंसाली ने दोनों को समझाया था कि आप दोनों को Kiss करना है, आपके बीच में Kiss चल रहा होता है और तभी खिड़की से कांच फोड़ता हुआ पत्थर या ईंट अंदर आता है और वहाँ पर आपको ये सीन Cut करना है। ranveer singh और deepika padukone को जब संजय लीला भंसाली ने ये बात समझाई तो दोनों ने बहुत ही सीरियसली इस बात को समझा और उसके बाद शुरू हुई सीन की शूटिंग। कैमरा ऑन हुए, संजय लीला भंसाली वहाँ पर थे, नीचे एक बंदे को पत्थर फेंकने के लिए खड़ा कर दिया था और इधर ranveer singh और deepika padukone ने Kiss करना शुरू किया। अभी सीन के मुताबिक सब कुछ ठीक चल रहा था, Kiss शुरू था और इधर से पत्थर आना बाकी था। सही टाइम पर पत्थर खिड़की का कांच तोड़ता हुआ कमरे में आता है और ज़मीन पर गिरता है और तब ranveer singh और deepika padukone को वो Kiss रोकना था, लेकिन वो Kiss रुका ही नहीं। ranveer और deepika एक दूसरे के अंदर, अपने किरदारों के अंदर इतने ज़्यादा खो गए कि उन्होंने Kiss को कंटिन्यू रखा और तब संजय लीला भंसाली ने बस इतना कहा, नक्की हो गया। यानी कि इतने दिन तो डाउट था कि इन दोनों के बीच कुछ है, लेकिन आज ये कंफर्म हो गया है कि ये दोनों एक दूसरे से वाकई में प्यार करते हैं। और उस दिन जो ये बात deepika और ranveer singh के बीच थी वो सभी को सेट पर पता चल गई और धीरे-धीरे इनका रिश्ता इतना स्ट्रांग हुआ कि ये शादी तक पहुंचा। जितनी सक्सेसफुल इनकी शादी चल रही है उतनी ही सक्सेसफुल उनकी फिल्म Ram Leela भी हुई थी और Ram Leela में इन दोनों की केमिस्ट्री देखकर ज़रा भी नहीं लगा कि एक्टिंग कर रहे हैं, ऐसा लगा कि वाकई में ये सब कुछ सच में हुआ।